जय Hind. Guys, Aakash exploration service limited जो कि यह शेयर, यह कंपनी मुख्य रूप से oil and gas पर काम कर रही है। और कंपनी के Fundamental बात करें गाइस तो यह स्टॉक आपको एनएससी पर लिस्टेड मिल जाए। और मार्केट कैप है जो कंपनी की काफ़ी छोटी कंपनी है 69.9 करोड़ का। तो गाइस बहुत ही छोटी कंपनी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं 69.9 करोड़, मतलब बहुत छोटी कंपनी है। और हाई लगा था 12 का और स्टॉक का पी है 16 का। जब गाइस यहाँ पर इंडस्ट्री पी है 33.4 का, तो इंडस्ट्री पी के मुकाबले एक अच्छे रेट पर यहाँ पर अवेलेबल है जो मिल रहा है। बुक वैल्यू है 5.70 का, अपने बुक वैल्यू के आसपास ये स्टॉक थोड़ा सा ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि हाई लगा था 12 का, तो अपने बावजूद भी लो के आसपास ही है ट्रेड कर रहा है। और R O C R O E company की जो कि 11.2 की है और 9.9 की है। तो penny stocks में तकरीबन ठीक ठाक कह सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि सब कुछ अच्छा तो इसमें नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी ठीक है। और वन रुपी फेस वैल्यू का यह स्टॉक है। और sales company nine two one point four crore रुपए का जनरेट करती है। और अर्निंग पैसा जीरो पॉइंट फोर्टी थ्री रुपये का है, जो कंपनी कुछ तो पैसा कमा रही है, जनरेट कर रही है, इससे यह पता चलता है। और यहाँ पर कर्ज है company twenty four point two crore का कंपनी में कर्ज है, जबकि कर्ज के मुकाबले कंपनी में रिजर्व भी 42.2 करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है। तो company almost debt free consider कर सकते हैं। छोटी कंपनी है लेकिन कर्ज मुक्त कह सकते हैं, क्योंकि इसके पास अंदर रिजर्व है कि अपने कर्ज को कभी भी खत्म कर सकती है। फ्री कैश फ्लो यहाँ पर माइनस में है और कैश कंपनी 1.26 करोड़ का यहाँ पर कैश भी कंपनी में पड़ा हुआ है। जो सबसे अच्छी बात है प्रमोटर की होल्डिंग 66.7% की एक प्रमोटर होल्डिंग है, जो कि प्रमोटर ने यहाँ पर कोई भी गिरवी नहीं रखा है। तो प्रमोटर को अपनी कंपनी के ऊपर काफ़ी विश्वास है, इसलिए वो होल्डिंग को बनाकर रखा हुआ है। जो कंपनी का टोटल एसेट है 83.3 करोड़ का, और यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टमेंट कंपनी ने और अलग से नहीं कर रखा है। यहाँ पर F I R D I S की कोई भी होल्डिंग नहीं है। कंपटीशन बात करें गाइस तो कंपटीशन में सारी कंपनियां हैं। और क्वार्टरली रिजल्ट के अनुसार कंपनी ने सेल्स क्या जनरेट किया है, तो पहले के मुकाबले आप देख सकते हैं कंपनी का सेल्स जो कि कोई खास इंक्रीज नहीं हुआ क्वार्टरली रिजल्ट के अनुसार, थोड़ा बहुत इंक्रीज है। और यहाँ पर कंपनी अदर इनकम से कुछ प्रॉफिट जनरेट करती है, जो कि वैसे माइनस पॉइंट होता है। और नेट प्रॉफिट बात करें गाइस, नेट प्रॉफिट कंपनी आप देख सकते हैं कि नेट प्रॉफिट पहले के मुकाबले कोई खास जनरेट नहीं कर रही है। और पूरे साल की बात करें गाइस सेल्स, तो पूरे साल में कंपनी ने जो सेल्स जनरेट करती थी पहले 2011 में, उसके मुकाबले यहाँ पर थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ है कंपनी का सेल्स। और नेट प्रॉफिट की बात करें गाइस तो नेट प्रॉफिट कंपनी का आप देख सकते हैं कि पहले के मुकाबले ओवरऑल नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, लेकिन यहाँ से कोई खास इंक्रीज नहीं हुआ। One year, two year, three year, four year, five year से तकरीबन कंपनी वही नेट प्रॉफिट आसपास ही जनरेट कर रही है। वही रिटर्न की बात करें गाइस तो फाइव ईयर में थर्टी प्रतिशत का और थ्री ईयर में नाइन प्रतिशत का और वन ईयर में माइनस फोर्टी वन प्रतिशत का रिटर्न दिया है। तो जो कि इस साल कंपनी ने नुकसान किया अपने इन्वेस्टर का, जो कि स्टॉक काफ़ी नीचे आ चुका है। और रिजर्व की बात करें गाइस बैलेंस शीट की, तो आप देख सकते हैं कंपनी का रिजर्व जो कि कंपनी ने यहाँ पर इंक्रीज किया है, जो कि यहाँ पर काफ़ी प्लस पॉइंट है। कंपनी कर्ज रिजर्व को बढ़ा रही है। और बोरोइंग को कंपनी जो कि यहाँ पर बढ़ाया है, यहाँ से फिर कंपनी ने यहाँ पर कम किया था, फिर बढ़ाया है, जो कि यहाँ पर माइनस पॉइंट हो जाता है।